हैं आप सब होपफुली सब खैरियत से होंगे और दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपकी फैमिली को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। तो जैसा कि आपको मालूम है कि मैं इस चैनल पे डेली बेसिस पे काफ़ी कम कीमत में जो फॉर सेल गाड़ियाँ होती हैं उनका रिव्यू आपके साथ शेयर करता हूँ। तो हमेशा की तरह आज फिर मैं आपके साथ एक मेहरान गाड़ी का रिव्यू शेयर करने वाला हूँ, जो कि इक्यानवे का मॉडल है और बहुत ही चीप प्राइस में आपको मिल रही है। So without any wasting time करते अपनी वीडियो को स्टार्ट। तो चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब कर लें नीचे रेड कलर के बटन पे जाके, और इस वीडियो को भी लाजमी से लाइक कर लें। और अगर आप गाड़ियों के लवर्स हैं तो इस चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इस चैनल पे डेली बेसिस पे काफ़ी कम कीमत में जो फॉर सेल गाड़ियाँ होती हैं उनका रिव्यू आपके साथ शेयर करते हैं। So without any wasting time करते हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट।
तो आज जो हमारे पास गाड़ी है ये मेहरान की वी एक्स आर वेरिएंट है। ये आप गाड़ी की फ्रंट से लुक चेक कर सकते हैं। गाड़ी बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, किसी भी एक्सीडेंट वगैरह में इन्वॉल्व नहीं है। ये सामने इसके जो बोनट पे है वो थोड़े से स्क्रैचेस वगैरह हैं। तो ये आप गाड़ी का बोनट वगैरह भी चेक कर सकते हैं, हेडलाइट्स वगैरह भी देख लें गाड़ी की, ये बिल्कुल ओके हैं। गाड़ी जो है वो जस्ट फैमिली यूजेस के लिए इस्तेमाल की गई है, किसी भी कमर्शियल पर्पज़ के लिए इस गाड़ी को इस्तेमाल नहीं किया गया। तो ये आप गाड़ी की लेफ़्ट साइड से लुक चेक कर सकते हैं। लेफ़्ट साइड से गाड़ी बिल्कुल ओके है। गाड़ी का back door, front door, front fender, back fender बिल्कुल ओके है। किसी किस्म के स्क्रैचेस वगैरह या किसी किस्म के एक्सीडेंट वगैरह में इन्वॉल्व नहीं है। गाड़ी की लेफ़्ट साइड बिल्कुल ओके मिलने वाली है आपको। तो ये आप गाड़ी का लेफ़्ट साइड का बैक का फेंडर क्लोज लुक से चेक कर लें, ये भी बिल्कुल ओके है। किसी किस्म की यानी कि गाड़ी की ग्रिल वगैरह में मसला वगैरह नहीं है। तो ये आप गाड़ी की ड्राइवर साइड से देख सकते हैं बैक का फेंडर, ये एक लाइट जो है वो ऊपर वाली टूटी हुई है। इस साइड से गाड़ी थोड़ी सी एक्सीडेंट में इन्वॉल्व है, ये फेंडर पे थोड़े से डेंट वगैरह हैं। तो ये आप गाड़ी के डोर्स वगैरह की सीलें भी देख लें। डोर्स वगैरह की अगर बात करें गाड़ी की तो बैक का जो डोर है वो बैक फेंडर के साथ थोड़ा सा एक्सीडेंट में इन्वॉल्व था, इसलिए थोड़ी सी टचिंग वगैरह है, लेकिन ओवरऑल काफ़ी अच्छी लुक गाड़ी आपको प्रोवाइड कर रही है। इस गाड़ी में सीएनजी बिल्कुल नहीं है, जस्ट पेट्रोल पर इस गाड़ी को ड्राइव किया गया है। तो ये आप गाड़ी की बैक की डिग्गी भी देख लें। ये भी गाड़ी बैक से भी किसी भी एक्सीडेंट वगैरह में इन्वॉल्व नहीं रही। तो ये आप गाड़ी के नीचे से भी देख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है और आपको काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में मिल रही है। तो ये आप गाड़ी के अंदर से सीटें वगैरह भी देख लें। बहुत ही प्यारी लेदर की कुशनिंग करवा दी गई है सीटों को। ये आप देख सकते हैं नीचे मैट वगैरह भी न्यू इंस्टॉल करवाए गए हैं गाड़ी के। तो ये मैं आपको गाड़ी की सीटें वगैरह दिखा रहा हूँ और ये गाड़ी की छत वगैरह है। तो ये गाड़ी की बैक की सीटें हैं, ये आप देख सकते हैं। अगर आप एक फैमिली यूजेस के लिए गाड़ी लेना चाहते हैं तो ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन यानी कि साबित हो सकता है।
काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में ये आपको गाड़ी मिल रही है। तो ये आप गाड़ी की सीटें वगैरह को डिटेल से चेक कर लें। तो गाड़ी के अगर मॉडल की बात करें तो ये जो गाड़ी है उन्नीस सौ इक्यानवे का मॉडल है। एंड अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये गाड़ी आपको सिर्फ दो लाख दस हज़ार रुपये में मिल रही है। एंड अगर इसकी गाड़ी की फ्यूल एवरेज की बात करें तो ये जो गाड़ी आपको तेरह से पंद्रह किलोमीटर बारह लीटर के हिसाब से फ्यूल एवरेज प्रोवाइड कर रही है। गाड़ी के डॉक्यूमेंट्स और सीपीएलसी बिल्कुल क्लियर है, किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है। कराची की ये गाड़ी रजिस्टर्ड है और कराची में ही खड़ी हुई है कोरंगी में। तो अगर आप इस गाड़ी को लेना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका ओ एल एक्स का लिंक मौजूद है, आप उनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। सो अल्लाह हाफिज़।